और चलिसी बीच आपको इस वक्त की बड़ी खबर मनाली से बता दे दरसल हिमाचल प्रदेश में एक बड़ा हाथसा हुआ मनाली के पास सोलंग वैली में पुल तूट गया मनाली के सोलंग वैली में पुल तूटा और इस पुल की बात की जाए पारी के तेज बहाव में पुल में बहने से महिला समय तीन बच्चों की जाद जानी की खबर एक शब बरामद हो चुका है तो यह बड़ी खबर मराली से तस्वीर हैं आपको फिलार दिका रहें माचल पुदेश में बड़ा हाथा हुआ मराली के पास सोलंग बैली में पुल तूड गया पारी के तेज बहाव में पुल बहा है और यहां पर एसकी ओपरेशन चलाया गया पारी में महिला समय तीन बच्चे बै गए जानकारी अपडेट फिलाल ये अभी तक की एक बच्चे का शब बरामद हो चुका है बाकी की तला पास चारी तो मनाली से तस्वीरे फिलाल आपकी टीवी स्क्रीट पर है सोलंग बैली में पुल तूटा पारी के तेज बहाव में पुल बहा गया और यहां पर महिला समय तीन लोग पारी में बहा गये मनाली से मारे संबादा तक अबले शबोद इस खबर पर विसार से जानकारी देंगे इस खबर को लेकर कोई नया अपडेट साब दी आया देखें महिमा यह जो गटना यह कल दोबेर करीब तीन बजे की गटना है जब जो जो सौलंग जो गाओं है उसके साथ जो नीचे जो सौलंग जो नाला है वहाँ पे जो यह पुलिया थी अस्ताई पुलिया बनाए गई थी महीमा, दो तिन पहले यह पुलिया बनाए गई थी, क्योंकि बार बार जिस तरह से जो लगातार जो प्रदेश में जो बारिश का जो दोर चला हूँ उसके बार नदी नाले लगातार उफान पे तो उसके कई बार जो है दो बार पहले भी पुलिया बाए गए थी है, तो ऐसे में दो दिन पहले ही फिर पुलिया बनाए गए थी, और ऐसे में कल जो है वहां पे वहां मेलया जो है चला हुआ तो जो वहां से जो देवी देथा जब जो बापीस जब आ रहे थे तो इसी दोरान गटना जो गटी तेन बज़े के आसपास और ऐसे में जो है उसी समय जो जो ये दो लड़के बैगे अला कि प्रारमभी तोर से कहा जा रहा था कि तीन है जिसमें महिला का जिकर भी वह रहा है लेकिन बाद में जो है इसकी जो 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 प्रशासनिक दौर पर फुष्टी हो चो जो सुरेंदर जो शर्मा उसके नेतरत में जो है कल देर-शाम तक लगे रही महिमा और आज सुबह जो एक बोडि जो यहां पे जो भान के पास क्रिफ्ट के पास जो है दूसरी बोडि भी जो है रिकवर हो गई है महिमा तो ऐसे में जो है जिस सआर लगातार जो परदेश म किया जाता है कबलेश बोट की डदी रालों से आप दूरी बना कर रखी क्योंकि पानी का तेज बहाविद दिरूस के बावजूद भी लोग खुद की जान को खत्रे में डालते हैं इस्क दो गजा है तो अईसे में प्रशासन लगाता जो है लोगों को सकरख कर रहा है लेकिन बादू भी इसके जो है इस तरह की गचना सामने आ रही है लेकिन जो यह गठना है मैंए इसके जो निर्माना भी चल रहा है मेंए आपको बता दूँ कि जो वहां कर ठेके तार है कि लेख लक्तिती के कारण जो फूल बनना है वहां पर उसका काम बहुत ही दिमी दटी से चल रहा है मैं आपको बदा दो इसका शिला म्याद से पांक साल पहले किया गया था और करोड़ों के लागत पूल ने बलना था लेकिन कहीं देकेदार बस्तरकार की जो अंदेखी है जो पेला रवाया है उसके कारण जो है काम जो है इस पूल का काम जो है दिल्कुल जो रफ्तार के चल है महिमा जी इस खबर पर आपने अज़र बना कर रखेगा आगे भी आपसे अपडेट लेंगे शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए तो फिलाल देखिए तस्वीरे और ये बड़ी खबर है अपडेट यह कि दो बच्चे भी पारी में बैग गए एक कश्व बराबद हो पारी मेंगे जाओ इस आबड़ी खबर शीम कै लिए सह ठती है